Love, hatred, jealousy, competition, there are so many emotions in our life. Myself, Dr. Deepti. Today I will tell you a simple tip to control over these emotions. आज का जो टॉपिक है वो ये है कि किस तरीके से हम अपने इमोशंस को कंट्रोल करें। सबसे पहले आपका ये जानना ज़रूरी है कि इमोशंस आखिर कहते किसको हैं। बहुत भारी भारी भरकम शब्द में इमोशन को डिफाइन किया गया है, लेकिन अगर हम सिंपल तरीके से इसको समझेंगे तो energy in motion is emotion. जो एनर्जी मोशन में है हम उसे इमोशन कहेंगे। अब आपको पता ही है कि हम खुद भी जो ह्यूमन बींग्स हैं, एनर्जी यानी कि हम पूरे के पूरे एनर्जी से भरे हुए हैं, एनर्जी से बने हुए हैं। हर चीज़ जो भी हम अपने अगल बगल में देख रहे हैं सब में किसी ना किसी प्रकार की एनर्जी है, ठीक है। अब देखिए जो हमारे जो आजकल का यूथ है उनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है रिलेशनशिप प्रॉब्लम, ब्रेकअप्स बहुत ज़्यादा हो रहे हैं। उन ब्रेकअप्स के कारण कई बच्चों के अंदर सुसाइडल टेंडेंसी, सब्सटेंस अब्यूज़ देखा गया है। तो आज का जो मेरा टॉपिक है विशेष तरह मतलब उन्हीं बच्चों के लिए है जो अपनी रिलेशनशिप में अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वो बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो देखिए इसके लिए आपका सबसे पहले ज़रूरी है कि आप अपने इमोशंस पे कंट्रोल कैसे करेंगे। हमसे बोला जाता है कि आप किसी और एक्टिविटी में अपने आप को एंगेज करिए, है ना, मूव ऑन करिए या अपने को डाइवर्ट करने की कोशिश करिए, पर क्या होता है कि हम ये कर नहीं पाते हैं, ठीक है। तो इसका ये तरीका होता है कि आपको अपने उस इमोशंस को कंट्रोल करने के लिए आपको उसको झेलना पड़ेगा, आपको उस कंट्रोल को सप्रेस करने की आवश्यकता नहीं है। हमारी एक थ्रेशोल्ड लिमिट होती है, उस थ्रेशोल्ड लिमिट को आपको बढ़ाते रहना है। आप उस इमोशन को झेलिए, देखिए कि वो कितना ज़्यादा आपको परेशान कर सकता है, और आप जितना ज़्यादा उसको फेस करेंगे, जो भी चीज़ें आपकी लाइफ में हो रही है उससे भागना आपको नहीं है, उस चीज़ को आप जितना हो सके फेस करिए। तो क्या पाएंगे आप, बहुत ज़्यादा अपने आप को इमोशनली इंटेलिजेंट पाएंगे। एक ऐसा पॉइंट आएगा जहां आप बहुत इजीली उस इमोशंस को कंट्रोल कर पाएंगे। फिर लाइफ में चाहे कैसी भी प्रॉब्लम आएगी, आप इमोशनली इंटेलिजेंट होके उन इमोशंस को कंट्रोल करना सीख जाएंगे। तो आपको क्या करना है, don't let emotions control your life. Emotions को कंट्रोल नहीं।